गाईज ये कहानी है जम्मू कश्मीर के चोटे से गाउं से तालूग रखने वाले अभिशेक शर्मा की जो एक ऐसे शेतर से आते थे जहां से शायद ही कोई I.S. अफिसर बना हो लेकिन उनका शुरू से ही सिविल सर्विसिस में जाने का सपना था उन्होंने सोच रखा था कि इसके लिए चाहे जितना संगर्श करना पड़े वो पीछे नहीं हटेंगे बस मन में एक ही डरता और वो अंग्रेजी का क्यूंकि अभिशेक की इंग्लिश इतनी अच्छी नहीं थी और इसका नतीज़ा वो दो बार मेंस एक्जाम पास करने के बाब जुद भी इंटर्व तो इसलिए इंग्लिश को आज से अपनी ताकत बनाना शुरू कीजिए हमारे इंग्लिश कोर्स के निज़ा प्रो बैच के साथ इस कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में एंडरॉल नाउ गैस पाकिस्तान में लगातार भड़री महंगाई ने हाहा कार मचा दिया है और इस महंगाई का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि घरों में यूज होने वाले लपीजी सिलेंडर की कीमत 12,000 रुपे से भी जादा हो गई है जी आँ गैस अब ठीक चुन रहे हैं औ जो कि अगले 10-12 सालों में पूरी तरह से खतम हो जाएंगे इस वज़े से लपीजी की कीमतें बढ़ती ही जा रहे हैं वहीं लपीजी के आयात की बात करें तो पाकिस्तान पर पहले से ही बहुत जादा कर्ज है तो वो दूसरे देशों से लपीजी का आयात नहीं कर सकता ग दुद्धि छेड़ गया है और दुनिया की अर्थ व्यवस्था पर इसका बुरा असर पढ़ना शुरू हो गया है सबसे पहले कच्चे तेल के दाम 8 सालों में यानी 2014 से सबसे उचे स्तर पर हैं इंधन की कीमतों में व्रिद्धी से लगपक हर वस्तु के मूल्य पर भी प् भग 40 प्रतीशत प्राकृतिक ग्यास के लिए रूस पर निर्भर है इसी वजा से दुनिया भर के देश इस युद्ध को जल्द से जल्द समाप्त होते देखना चाते हैं इस बारे में आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा और ऐसे ही informative वीडि बदलते भारत की नई सोच को शार्क टेंग टीवी शो ने एक नया मंच दे दिया है जहां पर कई उभरते स्टाट अप्स के सपने सच हुए हैं आज का भारत नए आइडियास रिस्क उठाने की कपैसिटी और बिजनस को नया आयाम देने में किसी से पीछे नहीं हैं समाज किसी बदलाव की तस्वीर दिखाते हुए शाक टैंक इंडिया के शाक्स यानि की बिजनस टाइकून्स ने नए स्टाट अप्स और इंटर्पनियोस को निवेश हासिल करने का मोका दिया है और बिजनस से जुड़ी कई बारीकियों का अनुभव कराया है गाइस देश बद कर सकते हैं तो देर किस बात की आज ही एटू एप यानि की कॉंकर एप को डाउनलोड करें और वहाँ पर मेरे स्कोर्स को इंड्रोल करें लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है थैंक यू सो मच रूस के भीशन हमलों का सामना कर रहे यूक्रेन की तरफ अब दुनिया के सबसे अमीर शक्स एलोन मस्क ने हाथ आगे बढ़ाया है एलोन मस्क ने अपनी कंपनी की स्टार लिंक सेटेलाइट ब्रोडबेंट सेवा को यूक्रेन में एक्टिव कर दिया है दरसल स्टार लिंक सर्विसेस एक सेटेलाइट इंटरनेट सर्विस है जो युद्ध या फिर किसी आपात काल परिस्तिती के दोरान भी एक्टिव रहती है और बंद नहीं होती युक्रेन के कई इलागों में रोजाना, रूसी हवाई हमलों की वज़े से इंटरनेट ने काम करना बंद कर दिया था जिस कारण युक्रेन के उप प्रधान मंत्री मिखाईलो फेडरोव ने एलोन मस्क से युक्रेन में स्टार लिंक सेटलाइट इंटरनेट सर्विस को एक्टिव करने की मांग की थी अब देखने वाली बात ये है कि एलोन मस्क की इस मदद के बाद रशिया का एलोन मस्क पर क्या रियक्शन होगा क्योंकि रशिया पहले ही युक्रेन की मदद करने वालों को चेतावनी दे चुका है इस बारे में आपका क्या खयाल है कुमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे मेजिंग वीडियो के लिए शेर सब्सक्राइब ए लाइक बिलत अगली वीडियो में अब हमारे यूट्यूब के वीडियो यूट्यूब से भी पहले देखें हमारी एटू एप पर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है डाउनलोड राइट नाउ